दोस्तों नमस्ते, चैनल में स्वागत है। हम लोग फिर से आज एक और कुंडली लेके आए हैं फ्री रीडिंग के बेसिस पे जो हम लोग करते हैं। और इस कुंडली रीडिंग के रिगार्डिंग हम लोग ये, मैं ये बोलना चाहूँगा जी कि इस महीने की जो अगस्त के महीने का जो लास्ट हमारा सिलेक्शन प्रोसेस था, उस प्रोसेस का ये आखिरी रीडिंग है। तो आप लोगों की अगर कुंडली सिलेक्ट नहीं हुई है अगस्त के महीने वाले जिन्होंने रिक्वेस्ट डाली थी, उनको रिक्वेस्ट है कि रिपीट लिख के भेज दीजिए, रिपीट ऑफ फिफ्टीन सितंबर लिख के भेज दीजिए। मैं फिफ्टीन सितंबर के बाद अगर सिलेक्शन हुई तो आप लोगों की रीडिंग करने की कोशिश करूँगा अगर आपकी रीडिंग नहीं हुई है। दूसरा पॉइंट है, जो लोग फ्री रीडिंग करवाना चाहते हैं और जो नए हैं यूट्यूब चैनल पे मेरे, उनको बोलूँगा जी कि चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे अपना मेरे जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है उस डिस्क्रिप्शन नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं अपनी रीडिंग के लिए, फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग के लिए। पंद्रह सितंबर से पहले पहले कर सकते हैं आप लोग। तो पंद्रह सितंबर के बाद मैं कोशिश करूँगा आप लोगों की भी रीडिंग प्रोवाइड कर दूँ। बहरहाल जिनको पर्सनल रीडिंग भी करवानी है वो भी मुझे व्हाट्सएप या कॉल ड्रॉप कर सकते हैं, वही डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उसी पर आप लोग कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस कुंडली के रिगार्डिंग। इस कुंडली में जो हम लोगों का सवाल है वो है कि करियर सक्सेस एज क्या होगा और हस्बैंड सपोर्टिव होंगे वर्क में या नहीं। ये दो सवाल है इनका। ये प्रीति जी की कुंडली है। प्रीति जी की एज 24 इयर्स है और इनकी अभी महादशा जो चल रही है वो शुक्र की चल रही है, जिसमें मरकरी की महादशा सितंबर 26 को ख़त्म होगी और फिर केतु के अंतर, माफ़ कीजिएगा, मरकरी के अंतर्दशा सितंबर 26 में ख़त्म होगी और केतु के अंतर्दशा लग जाएगी शुक्र के अंदर जो 2024 में ख़त्म होगी, 11 तारीख को ख़त्म होगी, ग्यारह छब्बीस ग्यारह को ख़त्म होगी और इसके बाद सूर्य की महादशा लगेगी आपकी। तो पहली बात तो ये जी, करियर सक्सेस कैसा रहेगा। आप वर्क कर रही हैं समझ सकता हूँ, क्योंकि आपका राहु जो है वो दसवें घर में बैठा हुआ है। तो राहु जिसके दसवें घर में बैठा है वो काफ़ी पावरफुल हो जाता है। वर्क फील्ड में आपको अच्छी ग्रोथ मिल रही होगी। चौथे घर में मून के घर में बैठा है, हालांकि फ्रेंडली घर नहीं है, लेकिन मून पंचमेश पाँचवें आयुष के घर में जाके बैठा है, इनकम लॉर्ड पे बैठा है। तो कर्मेश अगर आयुष के घर में बैठ जाए ये खुद ही में काफ़ी अच्छा होता है। और मून अपने फ्रेंडली हाउस में बैठा है, सूर्य के घर में बैठा है, काफ़ी अच्छा है ये अगर देखा जाए यहाँ पे तो। तो राहु यहाँ पे बैठे हुए दसवें घर में बैठा हुआ राहु आपको काफ़ी अच्छी फील्ड में नौकरी देगा, आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी और आपको अच्छा, आप लोग आप जो काम कर रही हैं उसमें आपको अच्छा ग्रोथ मिलेगा। और वो जो ग्रोथ होगा वो हो सकता है जी कि सडन हो, सडनली आपको कुछ ग्रोथ मिले और फिर सडनली सब कुछ थोड़ा हल्का हो जाए। तो राहु का ये नेचर होता है। राहु थोड़ा मैलेफिक नेचर का होता है, थोड़ा क्या राहु मैलेफिक नेचर का ही होता है। तो इस जगह पे राहु हालांकि अच्छा प्रोडक्टिव प्रोडक्टिविटी देता है, दसवें घर में राहु अच्छा रिजल्ट देता है, लेकिन राहु यहाँ बैठे हुए आपको सडन गेन और सडन वैनिशनेस की भी फीलिंग करवाता है। यहाँ पे देखिए अचानक से कुछ फ़ायदा हुआ लेकिन अचानक से कुछ नुकसान होने का डर लग जाता है। साइमल्टेनियसली राहु यहाँ पे बैठे हुए रिलेशनशिप अच्छा नहीं करेगा, तो अपने आपके वर्क प्लेस में आपको ले आपसे लेके हो सकता है जलसी हो या आपका नेचर थोड़ा सा ऐसा हो जो कि सबको सूटेबल ना लगे। तीसरा पॉइंट वो यहाँ पे ये है कि राहु पे दृष्टि पड़ रही है केतु की और आपके अभी शुक्र की महादशा चल रही है। अगर मैं शुक्र से गिनूँ तो एक दो तीन चार पाँच छः छः आठ का रिलेशनशिप बना रहा है। हालांकि शुक्र आपका लग्नेश है, लग्नेश होके और अष्टमेश होके ये पांचवें घर में बैठा है, तो छोटा मोटा ट्रैवलिंग एजुकेशन में आपको सपोर्ट मिला होगा। शनि के घर में बैठा हुआ, मित्र राशि में बैठा हुआ है तो एजुकेशन में आपको सपोर्ट मिला है। हो सकता है जी कि आप इंजीनियरिंग या मेडिकल फील्ड में हो, या हो सकता है जी कि आप कोई वर्क कर रही हो जिसमें मून की राशि में बैठा हुआ है तो राहु हो सकता है आपको, आप लिक्विड रिलेटेड कोई भी ऑफिसेस में या कोई बिजनेस होगा लिक्विड रिलेटेड उसमें आप काम करती हो, या आप स्पेकुलेशन या शेयर मार्केट में काम करती हो। तो यहाँ पे बैठा हुआ राहु स्पेकुलेशन और शेयर मार्केट में अच्छा बेनिफिट देता है। इंजीनियरिंग और अगर आप मेडिसिन लाइन पे है तो भी आपको अच्छा बेनिफिट देगा वर्क प्लेस में अगर आप रहेंगी तो। और साइमल्टेनियसली अगर आप यहाँ पे बैठे हुए राहु को देखेंगी तो यहाँ पे बैठा हुआ राहु आपको जो दृष्टि पड़ रही है सूर्य और मरकरी की और केतु की, इस कारणवश आपको अच्छे अच्छे अथॉरिटी फिगर में भी आपको मदद करेगा। 2024 के बाद आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, अथॉरिटी फिगर की तरफ आप जा सकते हैं, आप गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर सकती हैं, आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलने के चांसेस है। यहाँ पे दिक्कत सिर्फ इतनी सी है जी कि यहाँ पे शनि, हालांकि आपकी कुंडली में योगकारक प्लेनेट है, शनि आपके लिए पॉजिटिव होना चाहिए था, लेकिन शनि यहाँ पे सातवें घर में जाके बैठ गया है, इस कारणवश थोड़ी सी और नीच का बैठा हुआ है, पहले घर में शनि नीच का होता है और यहाँ पे लेकिन घर हाउस इंटरचेंज हुआ है, ये देख सकते हैं जी कि शनि के घर में सॉरी हाउस इंटरचेंज नहीं हुआ है, माफ़ कीजिएगा, लेकिन शनि सूर्य के घर मंगल के घर में जाके बैठे हैं और सूर्य शनि के घर में बैठे हुए हैं। तो शनि के घर में सूर्य बैठने के कारण क्या हुआ है, यहाँ पर सूर्य अपने प्रबल कंफर्टेबल जोन पे नहीं है। इस कारणवश हो सकता है जी कि आपको अपने वर्क अपने घर से या आपके मदर से थोड़ा सा डिस्टेंस बन रहा हो, या हो सकता है कि आपकी कम्युनिकेशन आपके मदर से थोड़ा डिस्टेंस बनाएगा सूर्य यहाँ पे। आपके बर्थ प्लेस से या आप जहाँ रहती हैं वहाँ से आपको दूर आपको भेजने की कोशिश करता है। यहाँ पे सूर्य और राहु दोनों यही काम कर रहे हैं। दूसरी बात बची जी कि आपके एज का सक्सेस एज क्या होगा। आपका सक्सेस एज मैं ये बोल सकता हूँ जी कि राहु 42 इयर्स में अच्छा बेनिफिट दे सकता है, मंगल 28वें एज में अच्छा बेनिफिट दे सकता है, मून अगर देखा जाए तो 24वां एज और 25वां, अभी शुक्र का आप 24 प्लस चल रही है तो अभी 25 ईयर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आप 25 और 24 रन 24 कंप्लीट करके 25 को रन कर रही हैं। अगर 25 को आप रन कर रही हैं तो ये शुक्र का होता है एक छोटा माना जाता है, हालांकि बावनवां साल भी शुक्र का माना जाता है, तो इस एज में 25 इयर्स भी आपके लिए अच्छा होगा, 28वां साल आपके लिए अच्छा हो सकता है, और आपके लिए बयालीसवां साल अच्छा होगा। मरकरी की बत्तीसवां साल भी आपके लिए अच्छा होगा। शनि का जो छत्तीसवां साल होगा, पैंतीस छत्तीस के जो बीच का साल होगा, वो आपके लिए थोड़ा सा थोड़ा डिफ़िकल्टी देगा। गुरु का भी जो आपका एज होगा वो भी आपके लिए अच्छा देगा। गुरु भी यहाँ पे नीच होके बैठे हुए हैं बारहवें छठे घर में, अपने स्वराशि में बैठे हुए हैं। इस कारणवश आपको कोर्ट कचहरी या आप अपनी मेहनत से या अपने अपने करेज से काफ़ी अच्छा और काफ़ी आगे बढ़ जाएंगी। और आप किसी भी में अगर आप लड़ने जाएंगी, कोर्ट का केस करेंगी या कोई भी कुछ होगा, अगर आप कहीं पे फंसती हैं या आपके ऊपर आपको कोई चीज़ चाहिए होती है, अगर कोर्ट केस वगैरह करती हैं तो उसके भी आपको अच्छा ग्रोथ मिलेगा। अब लिटिगेशन में भी आपको अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। अब बात बचती है कि हस्बैंड का सपोर्ट और वर्क कैसा रहेगा। साइमल्टेनियसली मैं एक चीज़ बता दूं आपको जी कि हस्बैंड का सपोर्ट यहाँ पे मंगल आप मांगलिक है, सातवें घर में आपके लगन में मंगल बैठा हुआ है तो आप मांगलिक हैं। मांगलिक होने के कारण आपका यहाँ पे अगर आप विवाह करें तो मांग मांगलिक ही से ही करें तो अच्छा, कुंडली मिलान करके करें। यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कत है शनि यहाँ पे आपके सातवें घर में बैठा हुआ है, यहाँ पे पार्टनरशिप के घर में शनि बैठा हुआ, हालांकि योग कारक प्लैनेट है, यहाँ पे पैसे की कमी शनि नहीं देगा। अगर पैसे की कमी देगा तो परिवार अच्छा कर देगा, अगर परिवार अच्छा कर देगा तो पैसे की कमी कर देगा। तो यहाँ पे अगर पैसे की मुझे कमी नहीं दिखाई देती, क्योंकि मून भी आयुष के घर में बैठा है, सूर्य भी चौथे घर में बैठेगा, पैसे की कमी नहीं करेगा, ऑथोरिटी फिगर बनाएगा आपको और आपको बेनिफिट मिलेगा, कन्वीनियंस सारे प्रोवाइड करेगा। शुक्र के मंगल सॉरी मरकरी के साथ बैठा, हाँ होला केतु के साथ बैठने के कारण डिटैचमेंट जरूर होगी, आपको लगेगा क्या फ़ायदा है एक एज के बाद, लेकिन मरकरी और सूर्य यहाँ पे आपको बेनिफिट देंगे, शुक्र भी यहाँ पे बेनिफिट देंगे। तो यहाँ पे जितना मुझे दिख रहा है इस कारणवश मैं यही बोलूँगा जी कि हस्बैंड के साथ रिलेशनशिप यहाँ पे आपको मांगलिक होने के कारण और मंगल के घर में शनि बैठने के कारण, नीच होने के कारण यहाँ पे आपके हस्बैंड के साथ आपका रिलेशनशिप खास अच्छा नहीं रहेगा। हो सकता है जी कि आपका आपका आपकी खुद की लैंग्वेज थोड़ी सी हार्श हो, आप जल्दी गर्म दिमाग की हो जाए, इस कारणवश भी अच्छा नहीं रहेगा। और शनि यहाँ बैठे हुए जजमेंटल हो जाता है, शनि वर्क आपकी पर्सनैलिटी को लेके आपके पार्टनर हो सकता है जजमेंटल हो जाए, आपके ऊपर जज करने लगे आपको। हालांकि शनि लगन का मित्र है इसलिए उतना खराब रिजल्ट नहीं देगा, देना चाहिए था, लेकिन यहाँ देगा, उसका रीज़न है नीच में बैठा हुआ है और साइमल्टेनियसली मंगल उसके ऊपर दृष्टि दे रहा है और शनि का और मंगल का दृष्टि एक दूसरे पे पड़ रही है। इस कारणवश यहाँ पे हस्बैंड के साथ सपोर्ट का उतना अच्छा चांसेस नहीं बनता है। हो सकता है हस्बैंड का चांसेस तब अच्छा बन जाए जी अगर आप अपनी शादी अपने पसंद से करें, अपनी लव लाइफ को अगर आप देखें तो अगर आप बहुत अगर आप लव में शादी करें, आउट ऑफ कास्ट अगर शादी करते ये सब रीज़न होए तो शनि हो सकता है आपको कुछ हद तक यहाँ पे फल दे। शनि के उपाय कर सकती हैं आप, शनि के उपाय करिए और मंगल के उपाय करिए। मंगल यहाँ पे बैठा हुआ मांगलिक बनाता है तो ज़रूर से ज़रूर ये ज़रूर देख लीजिएगा जी कि मांगलिक अगर साथ वाला मांगलिक हो तो ठीक, नहीं तो यहाँ पे मंगल भी आपको कष्ट देगा, मैरिज से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम देगा।
आपके हस्बैंड आपको सपोर्ट करेंगे या नहीं करेंगे ये तो डिपेंड पहले बाद में करता है। पहले तो ये है शादी कैसी रहेगी। अगर शादी में ही दिक्कत रहेगी तो सपोर्ट का तो कोई सवाल खड़ा ही नहीं होता। अगर शादी अच्छी बनानी है तो शनि शनि का उपाय करिए। हालांकि यहाँ पे शनि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, मंगल भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, तो सेटिस्फैक्शन नहीं रहेगा। फिजिकल सेटिस्फेक्शन हो सकता है लेकिन मेंटल पीस रहने की मुश्किल है। उसके लिए आपको अपने कम्युनिकेशन को थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, आपको अपने एग्रेशन को थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा। मंगल और शनि का उपाय करेंगी तो अच्छा रहेगा। अगर तेल और लाल चीज़ों का डोनेशन करेंगे मंगल और शनिवार के दिन में तो अच्छा रहेगा। और भी जो उपाय हैं वो करिए, आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो ये था मेरी रीडिंग आपके लिए प्रीति जी, होप करता हूँ आपको पसंद आए।